हेलो दोस्तो वेलकम बैक टो और यूटुब चैनल दोस्तो आज की वीडियो मैं आप लोग को बताऊंगा के अगर दोस्तो आपका इंडक्शन कुक टॉप में E0, E1, E2, E3 से लेकर दोस्तो E7 तक फाल्ट आता है ठीक है वह फाल्ट दोस्तो किस करार से आता है और आप उस फ कारड लगाई है देखे इस प्रकार से तब तो दोस्तो यह हमारा असानी से लग जाता है और इसमें कुछ भी फाल्ट आ देखने को नहीं मिलता है ठीक है स्टार्टिंग में लेकिन दोस्तो लंबे समय तक चलते रहने से इसमें E0, E1, E2, E3 ऐसा दोस्तो फाल्ट आ देख देखिए फाल्ट कोड दोस्तो यहाँ पर दिया हुआ है तो दोस्तो सबसे पहले बात करो E0 फाल्ट को दोस्तो यहाँ पर देखिए No port warning इसका मतलब है कि दोस्तो आप बरतन इसमें नहीं रखोगे उस condition में दोस्तो यह हमारा ऐसा जहें सिंप्टम देखने को मिलता है कि E0 दोस्तो उसको जहें सिंप्टम क्या क्या है देखिए यहाँ पर दी बजर रिंग्स इमिडेटली मत्ब तूरान जहें बजर रिंग करना दोस्तो स्टार्ट हो जाता है ठीकिए दोस्तो देखिए इसमें बर्तन रखोगे दोस्तो आपका बजर रिंग दोस्तो इमेंडेटली देखने को मिलता है इसमें भी दोस्तो आप जहें फॉल्ट इसमें रिमूग कर दोगे उस कंडिसर में दोस्तो आप जैसको चालू कर सकते हुछ है अब दोस्तो यहाँ पर देखिए हाईवोल्टेज प्रोटेक्शन में दोस्तो यह हमारा दिया हुआ है ठीक है अगर दोसदो आपको जब मतलब देखिए हमारे सि्टम को राने कि अगर कम करो गी तो जल जाताया है अगर काम नहीं करने के वज़े से दोसे लो यहां पे जो दोस्तो फालो कीजिए E4 का दोस्तो फाल्ट जो देखिए IGBT thermal is bad और not plugged in properly दोस्तो यह हमारा जो है जो IGBT को उपर दोस्तो फालो कीजिए दोस्तो देखिए यह हमारा IGBT है दोस्तो इसके देखिए यह वाला जो नीचे में लगा है दोस्तो यहां पे देखिए यह वाला हमारा I है ठीक है जो यहां पे लिखा है IGBT thermal is bad और not plugged in properly ठीक है अब दोस्तो देखिए E5 का फाल्ट देखिए bottom over temperature अगर आपको bottom side ज्यादा temperature हो जाता है दोस्तो ज्यादा temperature का मतलब यह वाला हमारा heat sink अगर ज्यादा temperature हो जाता है उस condition में दोस्तो यह वाला फाल्ट हमको देखने को मिलता है अब दोस्तो यहां पे देखिए एक और फाल्ट है यहां पे देखिए E6 करके लिखा है तो दोस्तो the bottom of the furnace is thermally damage or plugged damage मतलब दोस्तो देखिए E6 का fault दोस्तो आपको तब देखने को मिलता है जब आपका furnace ठीक है thermally damage हो जाए ठीक है मतलब ज्यादा over heat हो कर दोस्तो वो आपका डायक वगर लगया रहते है उसको damage कर दे उस condition में दोस्तो यह हमारा E6 का fault देखने को मिलता है आप दोस्तो यहाँ पर देखिए उसका fault introduction दोस्तो आप किस प्रकास से उसको दूर करोगे दोस्तो उसको यहाँ पर लिखा हुआ है अब दोस्तो बात करें E7 fault का दो दोस्तो देखिए system error अगर आपका system काम नहीं कर रहा है उस condition में दोस्तो वो हमारा E7 अब दोस्तो यहाँ पर देखिए normal display में IGBT over temperature ठीक है तो दोस्तो इसमें यह कोई भी symptom fault code नहीं दिखाता है ठीक है इसको दोस्तो आपको देखिए buzzer sound immediately and will be automatically recover after the temperature return to run normal दोस्तो यह हमारा temperature बढ़ जाता है ठीक है तो वो आटोमेटिकली जब remove हो जाएगा उस condition में दोस्तो यह अपना normal condition में आ जाएगा ठीक है अब दोस्तो देखिए यहाँ पर एक और है over current protection no alarm sound it can require by itself दोस्तो यह कोई भी आपको symptom देखने को नहीं मिलता है ठीक है इसको खुदबखूद आपको जहे solve करना पड़ता है तो दोस्तो देखिए इस प्रकार से फाल्ट आपको जहे देखने को मिलता है अगर आप जहे नया induction पर्चस करते हैं दोस्तो इस शाटिंग में फाल्ट देखने को नहीं मिलता ठीक है जब दोस्तो वह प्रणा होते जाएगा तो दोस्तो यह बारी बारी से आपको कुछ भी दोस्तो फाल्टा सोक करने लगता है ठीक है देखिए यह आपर E0 E1 E2 E4 और दोस्तो E7 तक ठीक है तो I hope दोस्तो इस वीडियम जो है यह जानकर आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो दोस्तो एक जान लाइक जरूर कीजिए चलिए दोस्तो मिलते है नेस्ट वीडियो में